Hare Krishna, मैं भुवन सुंदरी राधा देवीदासी Govinda's Cuisine में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम बहुत ही यूनिक और वंडरफुल Ekadashi Special Sev बनाएंगे। snacks सबको ही पसंद होता है। नॉर्मली हम सेव, गाठिया या भुजिया बहुत सारी वैरायटीज़ हम बनाते रहते हैं, मगर ये जो ekadashi की सेव जो है नॉर्मल सेव से कंपेयर किया जाए तो यह बहुत ही स्वादिष्ट है और क्रिस्पी भी है और बहुत अच्छी लगती है। और यह बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनाई जाती है और क्विक रेसिपी है, जल्दी से भी बन जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमने दो कच्चे केले लिए हैं और इसे हम वॉश करके कुकर में दो विसल बजाएंगे और उसे ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर हमने केले को पहले से ही बॉईल कर लिया है, दो विसल बजाकर ठंडा कर लिया था और अब हम इसका छिलका जो है वह निकाल देंगे। अब यह जो केले हमने लिए हैं वह बिल्कुल ठंडा कर लिया है। एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और यहाँ पर मैंने बहुत बारीक वाला ग्रेटर लिया है जिसके छेद जो है वह बहुत ही बारीक है और ऐसा ही हमें ग्रेटर लेना है और इससे केले को हमें ग्रेट कर लेना है। बड़ा वाला मत लीजिए। इस तरह से ग्रेट करने से केले के जो लम्ब्स रहेंगे वह बिल्कुल भी नहीं आएंगे और आटा बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। यहाँ पर हमने दोनों ही केले को ग्रेट कर लिया है। अब हम स्वाद अनुसार Sendha नमक डालेंगे। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है और यहाँ पर हमने अब आधा कप singhara का atta लिया है, जो उपवास में हम खाते हैं singhara का atta वही। और अब हम चम्मच की मदद से इसे रफली मिक्स कर लेंगे। यह मिक्स हो गया है। अब हाथ की मदद से हम आटा बना लेंगे। इस आटे में हम बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हमने जो केले बॉईल किए थे उसका जो मॉइस्चर रहेगा उसी से ही हमें आटा बनाना है। कभी-कभी केले की साइज़ पर भी डिपेंड करता है। अगर केला छोटा है तो आटा थोड़ा कम लगेगा, केला बड़ा है तो थोड़ा एक दो चम्मच वेरी रहेगा, मगर मीडियम साइज़ के दो केले हैं तो आधा कप आटा परफेक्ट मेज़रमेंट है।
आटा हमारा बनकर तैयार है। अब हम इसमें एक चम्मच मूंगफली का तेल डालेंगे और इसे फिर से एक बार गूंद लेंगे। अब सेव बनाने का आटा बिल्कुल तैयार है। आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं। सेव बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ये मशीन लिया है जो काफ़ी लोग के घर में मौजूद ही रहता है और इसमें दो तीन टाइप्स की ऐसी जाली आती है, एक प्लेट आती है। मैंने मीडियम साइज़ की यहाँ पर ले रही हूँ और प्लेट को मैंने तेल से ग्रीस कर लिया है और इसे भी हम तेल लगाकर ग्रीस कर लेंगे सब जगह से। ग्रीस कर लिया है। अब जो जाली थी उसे हम फिट कर देंगे। हमने जो आटा बनाया था वह हम थोड़ा-थोड़ा करके पूरा इसमें भर लेंगे। पूरा हमने भर लिया है। अब हम इसे बंद कर लेंगे। हमने तेल पहले ही गरम करने रख दिया था। अब हम ये मशीन की मदद से इसे गोल गोल ऐसे घुमाएंगे और सेव डालेंगे। सेव डालने के बाद उस मशीन को हमें उल्टा घुमा देना है ताकि सेव जो है वहाँ ही स्टॉप हो जाएगी। और इसे हम, हम मीडियम फ्लेम पर थोड़ा सा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं थोड़ा सा फ्राई हो गया है, एक साइड से क्रिस्पी हो गया है। अब हम इसे पलट लेंगे। अगर एक साइड से थोड़ा क्रिस्पी नहीं हुआ है तो यह हम पलटेंगे तभी फोल्ड हो जाएगी। यह हर साइड से क्रिस्पी हो गई है और सेव बिल्कुल तैयार है। इसी तरह हमें सारी सेव बनानी है और अब हम सेव को प्लेट में निकाल देंगे। हमने एकादशी स्पेशल सारी सेव बना ली है।
और अब हम तुलसी पत्र रखकर भगवान जगन्नाथ जी को भोग अर्पण करेंगे। सेव का भोग लगा दिया गया है। आप भी Ekadashi के दिन ज़रूर ट्राई कीजिए और भगवान जी को भोग अर्पण कीजिए। सेव का भोग लगा दिया गया है। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि वह कितनी crispy है। आप आवाज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं। अगर आपको bhoga recipes अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि bhoga recipes आपको मिलती रहे। हमेशा जपिए हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।